Good morning students, I Amrita Sharma welcome you in chemistry classes. बेटा in this lecture we will discuss about separation of different gases from air. Air में जो अलग अलग गैसेस प्रेजेंट है उनका सेपरेशन हम कैसे करेंगे ये हम सीखेंगे। बच्चों एयर होमोजीनियस मिक्सचर है, एयर में नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और आर्गन गैसेस प्रेजेंट है। तो होमोजीनियस मिक्सचर को हम सेपरेट करेंगे फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन। फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन को हमने प्रीवियस लेक्चर में बच्चों समझा है, इसका प्रोसीजर आपको दिखाया जा रहा है स्क्रीन पे। इस पूरे प्रोसीजर को हम एक एक्टिविटी के थ्रू भी समझने की कोशिश करेंगे। ना बच्चों जो ये गैसेस है जो एयर में प्रेजेंट है, oxygen, argon, nitrogen, carbon dioxide gases, बच्चों difference in boiling point of these gases help in separating these gas. इनके बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस ही इन गैसेस को सेपरेट करने में हमारी हेल्प करेगा। नाउ बच्चों देखिएगा बॉइलिंग पॉइंट नाइट्रोजन का कितना है, minus one ninety six degree Celsius, argon का minus one eighty six degree Celsius, oxygen का minus one eighty three degree Celsius, carbon dioxide का minus seventy eight point four six degree Celsius. इन गैसेस के जो बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस है वो इन गैसेस को सेपरेट करने में हमारी हेल्प करेगा। अगर परसेंटेज की बात करें तो लार्ज अमाउंट में जो परसेंटेज है एयर में वो नाइट्रोजन की है, that is seventy eight point one percent, then oxygen twenty point nine percent, then argon zero point nine percent and then carbon dioxide zero point zero three percent से लेकर के zero point zero four percent तक ये gases, carbon dioxide gases atmosphere में प्रेजेंट है। तो बच्चों अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें तो बच्चों कार्बन डाइऑक्साइड को तो हम सॉलिड में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, टेम्परेचर कम करके, प्रेशर इंक्रीज करके। कार्बन डाइऑक्साइड सबसे पहले सेपरेट आउट हो जाएगी ड्राई आइस की फॉर्म में, सॉलिड सी ओ टू की फॉर्म में। उसके बाद नाइट्रोजन का बॉइलिंग पॉइंट कम है, फिर नाइट्रोजन को हम वेपराइज करेंगे, सेपरेट करेंगे, उसके बाद argon and then at last oxygen. तो बच्चों इस तरीके से हम इस एक्टिविटी के थ्रू इनको समझने की कोशिश करेंगे। आप स्क्रीन पे देखिएगा बच्चों, ये जो आपको फिल्टर दिखाई दे रहा है, फिल्टर में हम एयर की एंट्री करवाते हैं। फिल्टर क्या करता है, जो इम्प्योरिटीज़ वगैरह उनको एब्जॉर्ब कर लेता है, डस्ट को एब्जॉर्ब कर लेता है और एयर एक चैम्बर में जाती है और उस चैम्बर में प्रेशर इंक्रीज़ किया जाता है। आपको दो डिस्क दिखाई दे रही है, इनके बीच में गैस प्रेशराइज हो जाती है, गैस का प्रेशर इंक्रीज़ किया जाता है गैस पे, और जब प्रेशर इंक्रीज होता है तो बच्चों टेम्परेचर भी इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि पार्टिकल जब आपस में टकराएँगे तो उनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, जिससे टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो एयर को प्रेशराइज करके, कंप्रेस करके, उसका टेम्परेचर बढ़ा करके उसको दूसरे चैम्बर में एंटर करवाया जाता है। और इस दूसरे चैम्बर में बच्चों हॉट एयर एंटर करती है, इसको हम करेंगे कूल। और इसको बच्चों हॉट एयर को बच्चों इस चैम्बर में जब ये एंटर करती है तो बहुत ज़्यादा गर्म एयर होती है, इसको हम कूल करने के लिए हम क्या करेंगे, एक ये जो पाइप आपको दिख रही है स्पेरिकल शेप में जो आपको पाइप दिख रही है, इसमें से बेटा नीचे से फ्रीजिंग कोल्ड वाटर हम एंटर करवाएँगे, जो जिससे गैस कूल हो जाएगी और जो हॉट वाटर है जो गर्म गैस की वजह से गर्म हो गया है उसको हम आउटलेट के थ्रू बच्चों, आउटलेट के थ्रू आप देखेंगे उसको हम बाहर निकाल लेंगे। तो बेटा सेकंड चैम्बर में हमने क्या किया, गैस को ठंडा किया कोल्ड वाटर की सप्लाई करके। अब बच्चों ये सेकंड चैम्बर से गैस कोल्ड होकर के, कंप्रेस्ड होकर के ये एंटर करेगी। आगे देखिएगा आप, ये गैस एक जो पाइप आपको दिख रहा है इसके थ्रू एक सेपरेटर में एंटर करेगी और सेपरेटर आपको दिखाई दे रहा होगा, सेपरेटर का साइज बड़ा है, तो इसमें क्या होता है, गैस एक्सपेंड हो जाती है और टेम्परेचर अबाउट माइनस सेवेंटी एट के लगभग यहाँ पे हो जाता है सेपरेटर में। जब गैस एक्सपेंड होता है तो बिल्कुल उसका टेम्परेचर कम हो जाता है। आप देखेंगे जब गैस छोटे कंटेनर में थी और उसको हम बड़े कंटेनर में ले जाते हैं तो गैस के पार्टिकल, गैस के पार्टिकल ज़्यादा स्पेस में घूमेंगे, जिससे उनके बीच में जो कोलिजन है वो कम होगा, टेम्परेचर कम हो जाएगा। आप देखेंगे अगर आप कंटेनर में गैस है, आप पिस्टन से प्रेशर अप्लाई करते हैं तो टेम्परेचर बढ़ जाता है। और अगर आप गैस की वॉल्यूम बढ़ा देते हैं, अगर आप गैस की वॉल्यूम बढ़ा देते हैं तो उसका टेम्परेचर हो जाता है बच्चों कम। और ज़्यादा वॉल्यूम बढ़ा देंगे तो टेम्परेचर और कम हो जाएगा, मतलब गैस ठंडी हो जाएगी। तो बेटा ये जो सेपरेटर आपको दिख रहा है यहाँ पे about minus seventy eight, minus eighty के अराउंड टेम्परेचर हो जाता है, इतनी ज़्यादा कूल, कूल हो जाती है गैसेस। और हम क्या करते हैं, हमने गैस पहले ही ठंडी तो कर ही ली थी, कंप्रेस करके उसको हमने भेज दिया सेपरेटर में। सेपरेटर में वॉल्यूम एक्सपेंड हुई, गैस बिल्कुल ठंडी हो गई, टेम्परेचर कम हो गया माइनस एटी के लगभग। तो इस टेम्परेचर पे बच्चों, इस टेम्परेचर पे माइनस सेवेंटी एट के लगभग टेम्परेचर जब हो गया है तो जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है वो ड्राई आइस की फॉर्म में, सॉलिड सी ओ टू की फॉर्म में सेपरेट आउट हो जाती है। अब बची हुई एयर को हम फिर से एक्सपेंड करते हैं, एक्सपेंशन जेट में जाती है, एक्सपेंड करते हैं, जिससे एयर लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती है, लिक्विफाई हो जाती है एयर। एक्सपेंशन जेट में फिर दोबारा गैस एक्सपेंड होती है, ठंडी हो जाती है। अब फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कॉलम में एंटर करती है गैसेस। तो बेटा ऑक्सीजन का, नाइट्रोजन का और आर्गन का, इनका बॉइलिंग पॉइंट तीनों का देखा जाए, कंपैरिजन किया जाए तो ऑक्सीजन का होता है minus one eighty three degree Celsius, nitrogen का minus one ninety six degree Celsius और आर्गन का minus one eighty six degree Celsius. तो इन तीनों गैसेस में से सबसे जो कम बॉइलिंग पॉइंट है वो है nitrogen minus one ninety six degree Celsius और argon minus one eighty six degree Celsius. Oxygen का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा है तो ऑक्सीजन को सेपरेट होने में टाइम लगेगा। अगर टेम्परेचर इस चैम्बर में minus one eighty four degree Celsius के लगभग है तो दोनों गैसेस ऑक्सीजन और नाइट्रोजन ये वेपर की फॉर्म में यहाँ से सेपरेट आउट हो जाती हैं। फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन का यहाँ पे यूज़ किया गया है बच्चों। आपने प्रीवियस लेक्चर में फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन समझा है। जब ये लिक्विड एयर फ्रैक्शनेटिंग कॉलम में जाती है, जहाँ पे ग्लास बीड्स होते हैं, कॉलम बनाए गए हैं, इसमें से जब लिक्विड एयर जाती है तो क्योंकि नाइट्रोजन और आर्गन का बॉइलिंग पॉइंट कम है, ये तो वेपर की फॉर्म में सेपरेट आउट हो जाती है और रिमेनिंग रह जाती है ऑक्सीजन, जो कि कंडेंस होकर के ग्लास के जो बीड्स हैं, जो चैम्बर जो बने हुए हैं डिस्टिलेशन कॉलम में, उसमें से कंडेंस होकर के नीचे ही आ जाती है। नाइट्रोजन और आर्गन के सेपरेट होने के बाद लास्ट जो रिसीवर बचता है उसमें केवल और केवल लिक्विड ऑक्सीजन होती है। इस तरीके से बच्चों हमने एयर में जितनी भी गैसेस थी उनको वन बाय वन सेपरेट कर लिया है। I hope आपको कंसेप्ट बच्चों समझ में आया होगा। कार्बन डाइऑक्साइड को हमने सेपरेट कर लिया, नाइट्रोजन आर्गन को हमने सेपरेट कर लिया और लिक्विड ऑक्सीजन को भी हमने सेपरेट कर लिया है।
बच्चों फिर से एक्टिविटी देखिएगा, जो इन गैसेस को जो अभी मैंने आपको समझाया है उस एक्टिविटी को आप लाइव देखिएगा। आपको कंप्रेसर दिखाई दे रहा है, फिल्टर दिखाई दे रहा है, गैस को कंप्रेस किया, फिर उसके बाद दूसरे चैम्बर में जहाँ से कोल्ड वाटर की हम सप्लाई कर रहे थे, देखिएगा फिल्टर, फिल्टर में से एयर जाती है चैम्बर में जिसमें गैस को कंप्रेस किया जाता है। कंप्रेस अंडर प्रेशर गैस है। फिर उसके बाद टेम्परेचर बढ़ जाता है प्रेशर बढ़ाने से, हॉट एयर दूसरे चैम्बर में एंटर करती है जिससे ठंडा किया जाता है, फ्रीजिंग कोल्ड वाटर की सप्लाई करते हैं, हॉट वाटर आउट हो जा-, जाता है। फिर कोल्ड कंप्रेस्ड एयर सेपरेटर में जाती है जहाँ पे गैस एक्सपेंड होती है, टेम्परेचर माइनस एटी के करीब होता है, कार्बन डाइऑक्साइड सेपरेट आउट हो जाती है। उसके बाद सेपरेटर में एक्सपेंशन जेट में जाती है जिससे नाइट्रोजन और आर्गन सेपरेट आउट हो जाते हैं और एट लास्ट रिसीवर में क्या बचती है बच्चों, ऑक्सीजन गैस। आई होप बच्चों कंसेप्ट आपको समझ में आया होगा।